dhanbad तो कांग्रेसमय माहौल हो गया है। अनुपमा सिंह जो प्रत्याशी हैं, एक सुलझी हुई हैं, पढ़ी लिखी महिला हैं, इसलिए dhanbad एक तरफा कांग्रेस चुनाव जीत रही है। dhanbad को मजदूर नगरी कहा जाता है, कोयलांचल कहा जाता है। सिंदरी चले जाइए तो फर्टिलाइजर है, dhanbad आइए तो रेल है। तो ये उद्योग का है और उद्योग में मजदूरों के लिए काम करने वाला राजेंद्र बाबू थे और मजदूर वर्ग का झुकाव उसी के तरफ रहेगा जो मजदूरों का काम करता है। तो नौजवान, पिछड़ा, अगड़ा, अकलियत के लोग, सारे लोग इस बार नरेंद्र मोदी के झूठे वादों से उब चुके हैं, इसलिए सारे लोग इंडिया गठबंधन को जिताना चाह रहे हैं। और साथ ही साथ राहुल गांधी ने जो 4000 किलोमीटर की यात्रा करने के बाद उनको महसूस हुआ कि नहीं, इस देश की महिलाओं के लिए कुछ करना चाहिए, तो उन्होंने अपने मैनिफेस्टो में कहा कि हर महिला को 1 लाख एक साल में इंडिया गवर्नमेंट देगी। युवाओं के लिए उन्होंने कहा कि सरकार बनते ही 30 लाख युवा बेरोजगारों को रोजगार मिलेगा, धड़ाधड़ रोजगार मिलेगा।
रोजगार मिलेगा। अच्छा, dhanbad के एक विधायक हैं सिन्हा जी, वो बहुत शांत दिख रहे हैं, आखिर क्या वजह है, क्या परिस्थिति उत्पन्न हुई जो शांत दिख रहे हैं? बताया ये भी जा रहा है कि यहाँ लड़ाई अगड़ा और पिछड़ा का हो गया है, जिसके वजह से वो भी शांत हो गए। आप जिस वर्ग से आते हैं उस वर्ग लगभग 55 से 56 लाख वोटर पूरे झारखंड में हैं, लेकिन गठबंधन की सरकार एक भी टिकट नहीं दी है, तो आखिर अल्पसंख्यक समुदाय कांग्रेस को वोट क्यों? सवाल काफी लोग अभी झारखंड में जानना चाह रहे हैं। गांडे का उपचुनाव हुआ, क्या इसके बाद कल्पना सोरेन झारखंड की कमान संभालेगी? अभी के दिनों में राजनीतिक परिस्थिति थोड़ा झारखंड की बदली हुई दिख रही है, क्योंकि जैसे ही ग्रामीण विकास मंत्री आलमगीर आलम की गिरफ्तारी हुई, उसके बाद मंत्री पद से इस्तीफा दिया गया। क्या कुछ लग रहा है कि अगर झारखंड में कोई नया मंत्री बनेगा तो अल्पसंख्यक समुदाय का बनेगा, और बनेगा तो कौन बनेगा? मोदी जी एक आरोप लगाते हैं मुस्लिम समुदाय के ऊपर कि तमाम जो चाहे नेता बनने की बात हो या और भी कोई अधिकार लेने की बात हो तो सिर्फ अशराफ मुसलमान ही नजर आते हैं, पासमंदा मुसलमान नजर नहीं आते हैं। इसीलिए हम लोग पासमंदा को अपने साथ लाएंगे और उसे न्याय दिलाएंगे। जैसे उन्होंने यूपी में एक मंत्री बनाया है दानिश जी को, क्या कुछ कहेंगे? क्या पासमानदा मुसलमान अब इन कांग्रेस से छटक कर बीजेपी में जा रहे हैं?
कल्पना सोरेन जो इस चुनाव में अपना कारनामा दिखाया है, जो अपने शब्दों के बांध से एनडीए वालों को घायल किया है, वाकई झारखंड की एक नई कल्पना बन के उभर रही हैं।
जोहार, मैं जाबाज, आप देखना शुरू कर दी हैं the news Khazana. पूरे देश भर में लोकसभा चुनाव चल रहा है। 25 तारीख को छठे फेज का वोटिंग होना है। अभी हम लोग Dhanbad Loksabha सीट पे हैं और यहाँ हमारे साथ जुड़ चुके हैं कांग्रेस नेता जो अल्पसंख्यक मोर्चा के प्रदेश उपाध्यक्ष है Abdul Karim जी। उनसे बात करेंगे और जानने की कोशिश करेंगे कि Dhanbad Loksabha में क्या माहौल है और यहाँ कांग्रेस कैसे परफॉर्मेंस कर रही है और जिस समाज से आते हैं उस समाज के भी मुद्दे उठाएंगे। सबसे पहले आपका the news Khazana में स्वागत है।
धन्यवाद आपका।
क्या माहौल है? सबसे पहले आप Dhanbad Loksabha सीट लोकसभा से हैं, क्या माहौल है यहाँ कांग्रेस का?
dhanbad तो कांग्रेसमय माहौल हो गया है। अनुपमा सिंह जो प्रत्याशी हैं, एक सुलझी हुई हैं, पढ़ी लिखी महिला हैं, इसलिए dhanbad एक तरफा कांग्रेस चुनाव जीत रही है।
लेकिन इस बार प्रत्याशी बदला गया है बीजेपी की ओर से। लोग आरोप लगा रहे थे कि पीएन सिंह काम नहीं किए, काम नहीं किए हैं, उनका उम्र भी हो गया है। लेकिन जैसे ही प्रत्याशी बदला गया, एक पिछड़ा समाज का एक प्रत्याशी दिया गया, उसके बाद समीकरण चेंज होते दिख रहे हैं dhanbad के। क्या कुछ कहेंगे?
dhanbad में भाजपा का प्रत्याशी जो ढुल्लू महतो को दिया गया, ढुल्लू महतो की छवि सब जानते हैं, का उन पर आरोप लगे हैं, 20-22 को केस हैं। जब आप उनको आप जाइए गूगल में उनका सर्च कीजिए तो आपको लगेगा कि कितनी धाराएं उन पर है, कितने केस दर्ज किया गया है और उस प्रत्याशी को लोग पसंद नहीं कर रहे हैं कांग्रेस के प्रत्याशी के बनिस्बत।
बनिस्बत अच्छा ठीक है, प्रत्याशी के बनिस्बत तो बात सही है, लेकिन झरिया dhanbad यहाँ के मुद्दे क्या हैं जिससे आम जनता लोग लगातार जूझ रहे हैं और उनसे निजात पाने के लिए जो जिसे उन्हें चुन के भेजते हैं वो काम नहीं कर पा रहे, क्या मुद्दे हैं वो इस बार लोकसभा चुनाव के लिए?
लोकसभा चुनाव का मुद्दा जो है, सबसे बड़ा मुद्दा यहाँ की रेल, जो ट्रेन की व्यवस्थाएं थी, जो साउथ जाने वाली ट्रेनें हैं, बॉम्बे जाने वाली ट्रेनें हैं, ये ट्रेन मिली नहीं, बल्कि यहाँ जो मिलने वाली ट्रेन थी वो सारी गोड्डा सिक्त निशिकांत दुबे यहाँ के निष्क्रिय जो सांसद थे उनके चलते, भाजपा के सांसद थे उनके चलते सारी व्यवस्था जो है गोड्डा के अंदर चली गई। एरोड्राम जो यहाँ बनना चाहिए था वो गोड्डा में चला गया। तो जो सुविधाएं यहाँ उपलब्ध हैं, एम्स जो यहाँ dhanbad में होना चाहिए था, एयरपोर्ट जो यहाँ बनना चाहिए था, सारी व्यवस्था जो है गोड्डा में शिफ्ट कर दिया गया।
जी, एयरपोर्ट की भी बात हो रही है,
क्योंकि हमें लगा कि भारतीय जनता पार्टी जो सांसद थे पीएन सिंह साहब, कहीं ना कहीं वो लाचार नजर आ रहे थे, इसलिए अपने क्षेत्र में कोई भी विकास का काम नहीं ला सके और जनता में इसका बहुत भारी आक्रोश है और लोगों को एक उम्मीद बनी है कि इस बार कांग्रेस इंडिया गठबंधन का प्रत्याशी अनुपमा जीतती है तो विकास की धारा बहेगी, विकास की गंगा बहेगी। इसलिए कि उस जिस परिवार से आती है वो राजनीतिक परिवार है। राजेंद्र प्रसाद सिंह बहुत बड़े मजदूरों के नेता रहे हैं, 7-7 बार वो विधायक रहे हैं।
मंत्री भी रहे,
कई बार वो मंत्री रहे हैं। मंत्री माने समझिए कि एक तरह डिप्टी सीएम के रूप में उन्होंने काम किया है। डिप्टी सीएम नहीं थे लेकिन पूरा कार्यभार उसी तरह झारखंड में उन्होंने निभाया था। तो उनके जो हस्बैंड है अनूप सिंह, वो भी विधायक हैं और जिस तरह वो अपने क्षेत्रों में विकास का काम अनूप सिंह कर रहे हैं, लोगों को उम्मीद जगी है कि धनबाद विकास के पथ पर आगे बढ़ेगा।
क्या समीकरण बन रहे हैं चुनाव में? देखा जाता है कि अंक गणित समीकरण, जातीय समीकरण, राजनीतिक समीकरण, हर तरीके का समीकरण बनता है। तो कांग्रेस के साथ क्या समीकरण बन रहे हैं जिससे वो चुनाव जीत रहे हैं?
कांग्रेस के साथ सबसे बड़ा जो समीकरण है, ये मजदूर नगरी, dhanbad को मजदूर नगरी कहा जाता है, कोयलांचल कहा जाता है।
बिल्कुल बिल्कुल,
सिंदरी चले जाइए तो फर्टिलाइजर है, dhanbad आइए तो रेल है। तो ये उद्योग का है और उद्योग में मजदूरों के लिए काम करने वाला राजेंद्र बाबू थे और मजदूर वर्ग का झुकाव उसी के तरफ रहेगा जो मजदूरों का काम करता है। और साथ ही साथ जो यहाँ का नौजवान है, तो नौजवान, पिछड़ा, अगड़ा, अकलियत के लोग, सारे लोग इस बार नरेंद्र मोदी के झूठे वादों से उब चुके हैं, इसलिए सारे लोग इंडिया गठबंधन को जिताना चाह रहे हैं। और साथ ही साथ राहुल गांधी ने जो 4000 किलोमीटर की यात्रा करने के बाद उनको महसूस हुआ कि नहीं, इस देश की महिलाओं के लिए कुछ करना चाहिए, तो उन्होंने अपने मैनिफेस्टो में कहा कि हर महिला को 1 लाख एक साल में इंडिया गवर्नमेंट देगी। युवाओं के लिए उन्होंने कहा कि सरकार बनते ही 30 लाख युवा बेरोजगारों को रोजगार मिलेगा, धड़ाधड़ रोजगार मिलेगा।
रोजगार मिलेगा।
और उसके साथ साथ जो बीमार रहते हैं उनके इलाज के लिए 25 लाख की व्यवस्था की जाएगी। अगर बड़ी बीमारी है तो उनको 25 लाख तक का फ्री इलाज कराया जाएगा। ये कांग्रेस का बहुत बड़ा मैनिफेस्टो में, और इसी से लोग आकर्षित हो रहे हैं।
आप मजदूरों का नेता बोलें, टाइगर नाम से मशहूर हैं डुल्लू महतो, वो भी मजदूरों के नेता थे, तो उनके साथ भी तो मजदूर होंगे, उनका भी एक यूनियन चलता था।
देखिए, एक यूनियन वो भी अपने भारतीय जनता पार्टी का नहीं बल्कि एक कम्युनिस्ट पार्टी का यूनियन चलाते हैं। और रही बात तो राजेंद्र बाबू या अनूप सिंह का इंटेक का यूनियन चलाते हैं, उनको सपोर्ट कर रही है पूर्णिमा नीरज सिंह, वो जनता मजदूर संघ की यूनियन चलाती हैं। और बहुत सारे, हमको लगता है कि भारतीय जो मजदूर संघ है उनके छोड़ करके जितनी यूनियन है सबने अपना सपोर्ट अनुपमा सिंह को दिया है यहाँ धनबाद पर। इसलिए यूनियन से संबंधित मजदूर जितने हैं सब अनुपमा सिंह के साथ खड़े आज के दिन में हैं और इनकी जीत सुनिश्चित है।
अच्छा, धनबाद के एक विधायक हैं सिन्हा जी, वो बहुत शांत दिख रहे हैं, आखिर क्या वजह है, क्या परिस्थिति उत्पन्न हुई जो शांत दिख रहे हैं? बताया ये भी जा रहा है कि यहाँ लड़ाई अगड़ा और पिछड़ा का हो गया है, जिसके वजह से वो भी शांत हो गए हैं।
नहीं, लड़ाई अगड़े पिछड़े की नहीं है, लड़ाई जो है दो धाराओं की है। एक धारा रोजगार चाह रहा है, एक धारा महिलाओं का सम्मान चाह रहा है और एक धारा जो है एक धारा नरेंद्र मोदी जी की धारा है, जो नरेंद्र मोदी की धारा सिर्फ और सिर्फ वादा खिलाफी करने का है। तो यहाँ अगड़े पिछड़े की कोई बात नहीं है, सारे लोग इंडिया गठबंधन के साथ खड़े हैं। रही उनकी पार्टी के बात, तो हर लोग चाहते हैं कि स्वच्छ छवि के लोग मैदान में आवे, इसलिए राज सिन्हा की जबान से भी निकल कर कि भाई स्वच्छ प्रत्याशी को वोट दे, तो इसमें बुरी बात नहीं है। अच्छे इंसान है राज सिन्हा जी, इसलिए उनसे दिल से ऐसी बात निकली कि स्वच्छ छवि के लोगों को वोट, तो जनता समझ रही है कि स्वच्छ छवि के कौन लोग हैं।
अच्छा, उनका शांत रहना कितना बेनिफिट देगा कांग्रेस को?
राज सिन्हा जी शांत नहीं होते, देख रहे हैं, घूम रहे हैं, अपने पार्टी के लिए घूम रहे हैं, लेकिन साफ उन्होंने संकेत कर दिया है कि स्वच्छ छवि को वोट देना है।
बहुत शांत तरीके।
जनता समझती है, जनता सब जानती है।
जनता ये भी कह रही है कि जितना लोगों के नेता हैं सब एक हो गए हैं, सरयू राय से लेकर सिन्हा जी जो विधायक थे वो भी एकजुट हो रहे हैं, पीएन सिंह से भी अनुपमा सिंह मिल रही है, आशीर्वाद ले रही है, तो क्या लग रहा है, कोई माहौल तो नहीं क्रिएट कर रहे हैं वो?
ये तो अनुपमा सिंह का संस्कार झलकता है कि अपने बड़े बुजुर्गों से आशीर्वाद ले रही है, बड़े बुजुर्गों के पास जा रही है, उन्होंने पैर छू करके आशीर्वाद ले, ये तो संस्कार ही है। ये लग रहा है कि संस्कार प्रत्याशी है, इसलिए लोगों को ऐसा लगता है। हर आदमी अपने पार्टी के लिए काम करता है। मैं तो कहा ना कि यहाँ लड़ाई अगड़े पिछड़े की नहीं है, यहाँ लड़ाई सिर्फ है बेरोजगारी के खिलाफ, यहाँ लड़ाई है भाईचारे के लिए, यहाँ लड़ाई है मजदूरों को जो सम्मान मिलना चाहिए उसके लिए लड़ाई है।
अच्छा, एक आई वर्ग डरे हुए रहते हैं प्रिंस खान के नाम से, क्या मामला है? ये भी बताया जा रहा है कि डुल्लू महतो और प्रिंस खान का तालमेल है, इसी वजह से वो जो विरोध कर रहे थे जब डुल्लू महतो को टिकट मिला था, उसके बाद व्यवसायी वर्ग के जो अध्यक्ष थे वो विरोध कर रहे थे, उसके बाद प्रिंस खान का भी ऑडियो वायरल हुआ था। क्या साठगांठ है दोनों के बीच, कुछ पता चल पाया है क्या?
इसके बारे में तो जिला प्रशासन ही बता सकता है, हम तो इसके बारे में नहीं बता सकते हैं, ना मुझे कोई ऐसी जानकारी है।
आप जिस वर्ग से आते हैं उस वर्ग लगभग 55 से 56 लाख वोटर पूरे झारखंड में हैं, लेकिन गठबंधन की सरकार एक भी टिकट नहीं दी है, तो आखिर अल्पसंख्यक समुदाय कांग्रेस को वोट क्यों करे?
देखिए, सवाल है गठबंधन टिकट नहीं दिया, टिकट मापदंड होता है। और रही बात कि नहीं दिया, मापदंड में जो हमारे फुरकान साहब थे उनको टिकट की उम्र उनकी ज़्यादा हो गई थी, उनसे कहा गया था कि आप अपने परिवार से किसी को देना चाहते हैं तो चुनाव लड़ा लीजिए। जिस तरह सुबोध कांत सहाय जी ने अपने बेटी को दिया, तो इन्होंने इनकार किया। इनकार करने के बाद कोई टिकट का दूसरे जगह वैसा सिमरियो बचता नहीं था या और कहीं से वैसा जगह दिया जाए, कहें कि यहाँ के SC ST सीटें बहुत ज़्यादा हैं झारखंड में, तो उसके अलावा और कोई गोड्डा के अलावा और कहीं सीट वैसा बच नहीं पा रहा था। रही बात जहाँ तक अकलियतों की, तो अकलियतों को इंडिया गठबंधन ने सम्मान दिया कि सरफराज अहमद को राज्यसभा में भेजा, इंडिया गठबंधन ने भेजा।
लेकिन लोग कह रहे हैं कि उनका जो जीती हुई जो वहां लगातार कोई मुस्लिम कैंडिडेट जीत सकता था उसे हटाकर एक सेटलमेंट कर दिया गया है, और जहां अभी कल्पना सोरेन चुनाव लड़ी है तो इसीलिए साठगांठ किया गया, जिसके वजह से मिला, कोई सम्मान नहीं मिला है।
सम्मान आप कह रहे हैं कि सरफराज साहब को
ऐसा जनता कह रहे हैं।
अभी चुनाव में 6 महीना बाकी है, विधायक 6 महीना तक रहते सरफराज साहब, उनको 6 साल के लिए राज्यसभा, जो देश का सबसे उच्च सदन कहा जाता है, उससे बड़ा कोई सदन नहीं होता है, तो उस सदन में भेजना ये तो सम्मान की बात है।
जी।
सरफराज साहब के लिए गौरव की बात है कि उन्होंने विधान परिषद में भी रहा, विधानसभा में भी रहा, लोकसभा में भी रहा, और इससे बड़ा सम्मान क्या होगा कि राज्यसभा में देश की चारों सदनों का नेतृत्व करने का उनको मौका मिला है। तो अकलियत समाज के लिए इससे गौरव की बात नहीं हो सकती।
अच्छा, अब 4 से 4.5 साल तक गठबंधन की सरकार झारखंड में रही है, लेकिन अल्पसंख्यक के जो मुद्दे थे, उर्दू शिक्षकों की भर्ती या और भी बोर्डों का निगम का जो गठन होना था, वो भी नहीं हो पाया। आखिर कैसे भरोसा जताए अल्पसंख्यक के लोग गठबंधन सरकार के ऊपर?
नहीं, कहीं न कहीं एक कमी रही है गठबंधन सरकार की, इसको मैं मानने को तैयार हूँ। लेकिन चुनाव के बाद तुरंत जितना भी बोर्ड निगम का है बाकी है, चाहे अकलियतों का जो भी बाकी है, वक्फ बोर्ड है, आपको वित्त आयोग है, आश्वासन मिला है कि सबका गठन कर दिया जाएगा। कुछ सरकारें यहाँ खींचतान में जो चल रही थी, भारतीय जनता पार्टी जो है वहाँ बराबर बराबर कुछ न कुछ हमारे इंडिया गठबंधन के विधायकों को खरीद फरोख्त की कोशिश करती थी, इसी में थोड़ा सा मामला उलझता रहा और उम्मीद है कि चुनाव के बाद तुरंत सभी बोर्ड निगमों का गठन हो जाएगा।
अच्छा, हाल ही के दिनों में राजनीतिक परिस्थिति थोड़ा झारखंड की बदली हुई दिख रही है, क्योंकि जैसे ही ग्रामीण विकास मंत्री आलमगीर आलम की गिरफ्तारी हुई, उसके बाद मंत्री पद से इस्तीफा दिया गया। क्या कुछ लग रहा है कि अगर झारखंड में कोई नया मंत्री बनेगा तो अल्पसंख्यक समुदाय का बनेगा, और बनेगा तो कौन बनेगा?
देखिए, ये तो मुख्यमंत्री का विशेष अधिकार है। आलमगीर साहब को ईडी ने अरेस्ट किया है, जांच पड़ताल कर रही है।
जी,
हम लोग
आरोप है आपके नेता पे और आरोप पकड़ा भी जा रहा है, कैश भी बरामदगी हो रही है।
नहीं, देखिए ये सब माने क्या बोला जाए, ऐसी स्थिति में आलमगीर साहब एक अच्छे ईमानदार नेता हैं, ईमानदार छवि के हैं। इस साजिशे का शिकार भारतीय जनता पार्टी जो है, उनकी ईडी सीबीआई जो है, उनके जो तोता है, उनको निर्देश दिया जाता है कि किस तरह किसको फंसाना है, उसी तरह उनको फंसाया जाता है। आलमगीर साहब से ईमानदार व्यक्ति राजनीति में हमें लगता है कि झारखंड में एक मिसाल है।
ऐसा बताया जा रहा है ईडी के द्वारा कि जो भी योजनाएं आती थी उसमें कमीशन बंधा हुआ रहता था, ऐसा वायरल हो रहा है। हर चीजें अखबारों में दिन ब दिन नए नए चीजें आ रही, उसके बावजूद भी आप कैसे बोल सकते हैं?
हम अब कागज़ एक निकाल करके आपका नाम ले लेंगे, उसमें लिख देंगे कि पत्रकार महोदय आए थे हमारे पास और हमसे इंटरव्यू लेने के लिए उन्होंने 5000 रुपया मांगा था, आपके नाम पर हम लिख देंगे, तो इसको आप मान लीजिएगा। ये तो साजिश पूरी की पूरी साजिश चल रही है।
यानी साजिश चल रही है पूरी तरह। अच्छा, तो क्या अच्छा मंत्री कौन बनेगा नेक्स्ट, और क्या अल्पसंख्यक समुदाय के होंगे, और हो सकते हैं तो कौन हो सकते हैं?
बदनाम करने के लिए। ये जरूरी नहीं कि आलमगीर साहब हटाए जाए, अभी तो उन पर जांच चल रही है, जांच से बेदाग भी निकल सकते हैं।
वो तो
और ये तो मुख्यमंत्री का काम है कि किसको मंत्री बनाते हैं नहीं बनाते हैं।
नहीं, लेकिन वो मंत्री पद से तो इस्तीफा दे दिए।
अगर मुस्लिम को ही बनाना हुआ तो इरफान अंसारी साहब तो हैं, विधायक हैं, उनका जगह बनता है, उन्हें बनाया जा सकता है या किसी और को बनाया जा सकता है। ऐसा थोड़ा नहीं है कि अगर 6 महीना सरकार चलने वाली है किसी और को भी बना दिया जा सकता है, ऐसा भी हो सकता है।
मोदी जी एक आरोप लगाते हैं मुस्लिम समुदाय के ऊपर कि तमाम जो चाहे नेता बनने की बात हो या और भी कोई अधिकार लेने की बात हो तो सिर्फ अशराफ मुसलमान ही नजर आते हैं, पासमंदा मुसलमान नजर नहीं आते हैं। इसीलिए हम लोग पासमंदा को अपने साथ लाएंगे और उसे न्याय दिलाएंगे। जैसे उन्होंने यूपी में एक मंत्री बनाया है दानिश जी को, क्या कुछ कहेंगे? क्या पासमानदा मुसलमान अब इन कांग्रेस से छटक कर बीजेपी में जा रही है?
मोदी जी को इतनी चिंता है पासमानदा मुसलमानों की, क्या एक मंत्री बना देने से उनके मामले को हल हो जाएंगे? पासमानदा मुसलमान पर इतना ही उनका ध्यान है तो जो वजीफा होता है मौलाना कलाम आज़ाद, उसको घटा क्यों दिए? क्यों मदारिस में जो पसमानदा के बच्चे ही मदारिस में पढ़ते हैं, गरीब तबका के बच्चे ही मदारिस में पढ़ते हैं, उत्तर प्रदेश में मदारिस में ताला क्यों मोदी जी मार दे रहे हैं? मोदी से तो जवाब पूछना चाहिए। जो वित्त आयोग है, अल्पसंख्यक की वित्त आयोग है, उसकी राशि क्यों घटा दी जाती है अल्पसंख्यकों के लिए, जो सबसे ज़्यादा पसमानदा मुसलमान को ही जरूरत पड़ता है? तो ये मोदी जी का एक शगुफा है। मोदी जी मुसलमानों का कभी भला नहीं करना चाहते हैं। मोदी जी पसमानदा बांट करके हमको इस्तेमाल करना चाहते हैं। इस देश का मुसलमान बटने वाला नहीं है।
तो अच्छा, एक बात, राहुल गांधी जी सामाजिक न्याय सामाजिक न्याय की बहुत पुरजोर तरीके से अब जितनी भी रैलियां हों सभाओं में उठा रहे हैं, लेकिन सिर्फ हिंदू धर्म में सामाजिक न्याय की बात होती है, जबकि हर धर्म में अलग अलग जातियां हैं। क्या मुस्लिम समुदाय में भी जितनी जातियां हैं उसे भी सामाजिक न्याय के आधार पर भागीदारी करने का मौका मिलेगा या कांग्रेस देगी?
वो तो सभी के लिए कर रहे हैं। वो तो बोल रहे हैं कि एक्सरे होना चाहिए। एक
लेकिन जब टिकट देने की बात आती है तो उसमें नजर नहीं आता है वो।
नहीं, ऐसा क्या है? ऐसा देखिए कहाँ पर है। इरफान अंसारी हमारे हैं ना, झारखंड में है कि नहीं है इरफान अंसारी? तो जो जिस काबिल होगा उसको टिकट दिया जाएगा। पार्टी के लिए जितना समर्पित होगा उसको टिकट दिया जाता है। ऐसा कहाँ है कि टिकट नहीं दिया जाता है? बहुत सारे हैं ऐसे, आप देखिए टिकट तो मिलता ही है।
क्या अल्पसंख्यक समुदाय इस बार महागठबंधन के साथ में रहेंगे झारखंड में?
इंडिया गठबंधन के साथ अकलियत के लोग खड़े हैं, राहुल जी के साथ खड़े हैं, इस देश के ताना बाना गंगा जमुना तहजीब के साथ खड़े हैं, मोहब्बत की दुकान खोलने के लिए खड़ा है।
अच्छा, झारखंड में 14 में से कितनी सीटें जीत रही है इंडिया गठबंधन?
14 में से हम लोग 14 जीत रहे हैं, 14 में से 14।
14 में से।
रिजल्ट आने दीजिए, देख लीजिएगा।
अच्छा, एक सवाल काफी लोग अभी झारखंड में जानना चाह रहे हैं कि गांडे का उपचुनाव हुआ, क्या इसके बाद कल्पना सोरेन झारखंड की कमान संभालेगी?
कल्पना सोरेन झारखंड की कमान संभाले ना संभाले, लेकिन कल्पना सोरेन जो इस चुनाव में अपना कारनामा दिखाया है, जो अपने शब्दों के बांध से एनडीए वालों को घायल किया है, वाकई झारखंड की एक नई कल्पना बन के उभर रही हैं। और उम्मीद है कि आने वाले दिनों में झारखंड की नई कल्पना होगी, नए ढंग का झारखंड होगा, नए झारखंड का नया विकास होगा, उदय होगा, और कल्पना जी के नेतृत्व में होगा, हमें ऐसा लगता है।
तो चलिए, हम लोग तमाम झारखंड में जितने भी लोकसभा सीटें थी और खासकर धनबाद में लोकसभा चुनाव जो हो रहा है 25 तारीख को, उन सब बिंदुओं पे अभी हमारे साथ चर्चा करने के लिए जुड़े हुए थे Abdul Karim जी, जो अल्पसंख्यक मोर्चा के उपाध्यक्ष है झारखंड के। तो आप लोग बताएं कि हमारी बातचीत कैसे लगी, कमेंट बॉक्स में अपनी प्रतिक्रिया जरूर दें। तब तक के लिए देखते रहिए The News Khazana. जोहार।
धन्यवाद, शुक्रिया।